देखिए अब मैंने आप सभी के सामने निफ्टी का चार्ट ओपन किया है। काफ़ी बढ़िया तेज़ी आपको दिखाई दे रही है निफ्टी के अंदर। और कल जो मैं आपको लेवल बता के गया था, बिल्कुल देखिए उसी लेवल से देखिए निफ्टी काम करते हुए दिखाई दे रही है। सबसे पहले देखिए मैं आपको दिखाना चाहूँगा कल मैं आपको क्या बोल के गया था। मैंने आपसे बोला था कि भाई देखिए आपका जो आपका गिरावट जो आएगा ना वो इस लेवल से आएगा। यानी अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे मैं आपको लिखना भी चाहूँगा सोलह हज़ार आठ सौ अस्सी, इसके नीचे जाएगा जब भी हम पीई बाइंग करेंगे, ठीक है। फिर हम पीई क्यों बाइंग करेंगे, इस गैप के लिए जो मैंने आपको गैप बताया था, इस गैप के लिए हम पीई बाइंग करेंगे जो कि चालीस से लेके पचास पॉइंट का गैप है, ठीक है। और मैंने आपसे ये भी बोला था कि बाज़ार अगर आपकी गिरावट के साथ ओपन होता है और आपको गिरावट में अपॉर्चुनिटी मिलती है तो उस अपॉर्चुनिटी को खोना नहीं है। यानी अगर मैं बात करूं सोलह हज़ार नौ सौ बीस के आसपास अगर मिलता है बाज़ार तो आप इस जगह सीई बाइंग कर सकते हो, बिल्कुल सीई बाइंग कर सकते हो। सीई बाइंग करने के मैंने आपको दो तरीके बताए थे। एक तरीका था आपका सोलह हज़ार नौ सौ बीस के आसपास, दूसरा तरीका था आपका इस जगह, दूसरे तरीके की बात करते हैं, दूसरा तरीका था आपका ये वाला लेवल जो कि आपका देखिए इस जगह सत्रह हज़ार के ऊपर, यानी सत्रह हज़ार के ऊपर अगर निकलता है तो वहाँ पे भी आप सीई बाइंग कर सकते हो। अब मुझे बताइए कमेंट के अंदर आप सभी लोग बताइए कि ये चीज़ें मैं आपको बता के गया था कि नहीं बता के गया था, ये दो तरीके मैं आपको बता के गया था कि नहीं बता के गया था। आज के वीडियो का लाइक एम भी अपन रखते हैं, आज के वीडियो का लाइक है दो हज़ार लाइकों का, ठीक है। मुझे उम्मीद है कि आप सभी लोग दो हज़ार लाइक पूरे करोगे इस वीडियो पे, और मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है कि दो हज़ार लाइक क्यों पूरे करना है। देखिए मार्केट में जिसमें आपको मूवमेंट दिखाई देना है उसमें आपको काम करना चाहिए, ठीक है। आपने देखा होगा मैंने बैंक निफ्टी में आज काम नहीं किया। ज़्यादातर मुझे जो काम करना पसंद है वो बैंक निफ्टी में है, लेकिन बैंक निफ्टी में कोई मूवमेंट नहीं था जिसके वजह से हमने कोई काम नहीं किया। क्योंकि देखिए मुझे लगता है कि देखिए लॉस करने से अच्छा है कि मार्केट के मूवमेंट को समझिए, मार्केट क्या चाहता है उसको समझिए। अगर आप इस तरीके से काम करोगे तो आपका प्रॉफिट बनेगा। अगर आप कहीं पे भी कॉल बाइंग करोगे, कहीं पे भी पुट बाइंग करोगे तो आपको प्रॉफिट नहीं बनेगा। अब जैसे कि देखिए मैंने आपसे बोला कि आप इस लेवल पे सीई बाइंग कर सकते हो, ठीक है। मैंने आपसे बोला इसको आप जब पार होगा उस लेवल पे आप सीई बाइंग कर सकते हो। अगर आपको टारगेट पता है तो आपको बाइंग करना चाहिए, ठीक है। वहाँ से अगर आप देखोगे तो ज़बरदस्त तेज़ी इसमें देखने को मिली, और अगर मैं बात करूँ तो एक सौ पचास पॉइंटों की तेज़ी देखने को मिली।
150 पॉइंटों की तेज़ी का मतलब कि अगर जो कॉल आपका तैंतीस रुपीस पे है, तैंतीस रुपये पे है, वो आपका कम से कम अस्सी रुपये तक गया होगा। तैंतीस रुपये पे है वो अस्सी रुपये तक गया होगा, ठीक है। मतलब इतनी ज़बरदस्त तेज़ी इसमें देखने को मिली। अब कल क्या हो सकता है और कल आपको कैसे काम करना चाहिए उसके बारे में अपन जान लेते हैं, ठीक है। सबसे पहले तो यहाँ पे अगर आप देखोगे, यहाँ पे देखिए पंद्रह, यहाँ पे देखिए फाइव मिनट का चार्ट है। अभी फाइव मिनट के चार्ट पे अगर आप देखोगे तो इसमें हो क्या रहा है, बाज़ार आपका ऊपर की साइड ओपन होता है, फिर उसमें देखिए गिरावट आती है, फिर ऊपर की साइड ओपन होता है, फिर गिरावट आती है। तो हो क्या रहा है कि ऊपर के लेवल से इसमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलती है। यानी अगर मैं बात करूं तो इसमें अगर आप देखोगे तो देखिए एक चीज़ नोटिस कीजिए, यहाँ पे ये इसकी क्या प्राइस है, यहाँ पे देखिए ये ऊपर की साइड गया सत्रह हज़ार तक, ठीक है। प्रॉफिट बुकिंग आई, प्रॉफिट बुकिंग कितने तक आई इस जगह सोलह हज़ार नौ सौ बीस तक। यानी अगर मैं बात करूं तो इसमें जो प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को मिली वो कितने पॉइंटों की देखने को मिली, अस्सी पॉइंटों के आसपास, ठीक है, नोटिस कीजिए। फिर ऊपर की साइड अगर आप देखोगे तो यहाँ पे भी देखिए ये आपका देखिए सत्रह हज़ार चालीस, और फिर उसके बाद अगर आप देखोगे तो नीचे की साइड इसने जो लो मारा वो यहाँ पे आपको मैं दिखाना चाहूँगा, ये वाला लो मारा इसने सोलह हज़ार नौ सौ पचास। यानी अगर मैं बात करूँ तो इसमें पचास, इस जगह अगर मैं बात करूँ पचास से लेके अस्सी पॉइंट की देखिए करेक्शन आता है, और करेक्शन आने के बाद इसमें एक अच्छी तेज़ी देखने को मिल सकती है। जब जो करेक्शन आता है उस करेक्शन में हमको इस जगह सीई बाइंग करना है, ठीक है। पहली बात, बड़ी गिरावट अब हमको कब देखने को मिलेगी, बड़ी गिरावट अब हमको देखने को मिलेगी सत्रह हज़ार को जो हमारा इस जगह सपोर्ट बना है उस सपोर्ट को अगर बाजार तोड़ता है जब भी हमको गिरावट देखने को मिलेगी। अब ऐसा क्यों? क्योंकि इस जगह गैप है, ये गैप को फिल करने आएगा। अब वो कब आता है, एक दिन में आता है या पाँच दिन में आता है या दस दिन में आता है, वो हमको देखना पड़ेगा। लेकिन जैसे ही ये आपका देखिए सत्रह हज़ार के नीचे जाता है तो वहाँ पे हम फिर कॉल बाइंग नहीं करेंगे, फिर हमारा जो व्यू होगा वो कहीं ना कहीं हमारा बेरिश व्यू होगा, और फिर हम उसमें देखिए कहीं ना कहीं कॉल में बाइंग करने की कोशिश नहीं करेंगे, हम पुट में बाइंग करने की कोशिश करेंगे सत्रह हज़ार के नीचे जब बाज़ार जाएगा। अभी हम क्या करते हैं, जब बाज़ार ऊपर की साइड जाता है तो हम देखिए इस जगह कॉल में बाइंग करने की कोशिश करते हैं। जब बाज़ार ऊपर गया, फिर बाज़ार ऊपर गया, करेक्शन आया, कॉल में बाइंग किया, फिर बाज़ार ऊपर गया, करेक्शन आया, कॉल में बाइंग किया, फिर करेक्शन आया। तो अब जो हमको कहीं ना कहीं बाइंग करने की अपॉर्चुनिटी मिलेगी उसके बारे में
अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो टेलीग्राम चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। काफ़ी ज़बरदस्त आपको कॉल दिए जाते हैं, आपको लेवल दिए जाते हैं, आपको बताया जाता है, आपको सिखाया जाता है, और पोजिशनल कॉल तो ज़बरदस्त होते हैं। ये हमारे कुछ मेंबर्स हैं जिनका काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हुआ है। अगर आप हमारे पेड ग्रुप में भी ज्वाइन होना चाहते हो, हमारे लिंक से अकाउंट ओपन कीजिए किसी भी एक में, और हमारे पेड ग्रुप में ज्वाइन हो जाइए। साथ ही साथ अगर आपको ऑनलाइन क्लास का बेनिफिट लेना है तो आप हमारे ऑनलाइन क्लास का भी बेनिफिट ले सकते हो हमारे साथ अकाउंट ओपन करके।
समझ लेते हैं। तो देखिए अब मैंने आपको देखिए पंद्रह मिनट का चार्ट ओपन किया है, इसको टाइम फ्रेम को बिल्कुल आप इस जगह देखिए पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम है, ठीक है। अगर बाज़ार देखिए आपको इस लेवल पे मिलता है, जो कि मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ये वाला जो लेवल है इस लेवल पे मिलता है, या मैं और नीचे की साइड करूँ इस लेवल पे, ठीक है। दो लेवल मैं आपको बताना चाहूँगा, इस जगह देखिए बिल्कुल समझिए और अब मेरी बातों को बिल्कुल ध्यान से समझिए, ठीक है। जो थोड़ा ज़्यादा रिस्क ले सकते हैं, देखिए मेरी बात को ध्यान से सुनिए, जो ज़्यादा रिस्क ले सकते हैं वो सत्रह हज़ार चालीस पे से ई बाइंग कर सकते हैं, ठीक है। जो कम रिस्क लेना चाहते हैं, भाई मुझे रिस्क नहीं लेना है, तो वो लोग देखिए इस जगह से ई बाइंग कर सकते हैं सोलह हज़ार नौ सौ बीस पे, सोलह हज़ार नौ सौ बीस पे। बात को पूरा समझिए, जो ज़्यादा रिस्क ले सकते हैं वो इस पर बाइंग कीजिए, जो कम रिस्क लेना चाहते हैं वो इस पर बाइंग कीजिए। अब मुझे नहीं पता कि भाई ये लेवल आपको मिलेगा कि नहीं मिलेगा, या बाज़ार इस लेवल पे आएगा कि नहीं आएगा, मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। अगर आपको देखिए बाज़ार इस जगह मिलता है सोलह हज़ार नौ सौ बीस पे, तो यहाँ से हमारे जो टारगेट होंगे बाज़ार के अंदर वो कम से कम देखिए अगर मैं बात करूँ एक सौ अस्सी पॉइंटों के आसपास टारगेट आपको देखने को मिलेंगे। पहला जो टारगेट होगा वो सत्रह हज़ार का होगा, जो कि मैंने आपको बताया था, और दूसरा टारगेट जो आपको देखने को मिलेगा वो सत्रह हज़ार सौ के लेवल को देखने को मिलेगा। अब आप बोलोगे अभी तो बाज़ार आपका देखिए इस जगह सत्रह हज़ार वन थ्री टू के आसपास है, तो आप नीचे के लेवल पे मैंने बाइंग करनी। आप मेरी बात को समझिए, मैंने आपसे क्या बोला, मानिए बाज़ार में गिरावट आपको देखने को मिली, इस लेवल पे मिलती है, जो रिस्क लेना चाहते हैं वो इस लेवल पे बाइंग कीजिए, जो कम रिस्क लेना चाहते हैं वो इस लेवल पे बाइंग कीजिए, ठीक है। लेकिन नीचे के लेवल पर बाइंग करना है। इस लेवल पर बाइंग करने के बाद हमारा टारगेट होगा एक सौ अस्सी पॉइंटों का, पहला टारगेट, दूसरा टारगेट। बाइंग क्या करना है हमको, सी ई बाइंग करना है, ठीक है। अब दूसरी कंडीशन समझते हैं कि मान लीजिए कि बाज़ार में आपको गिरावट भी आना है। गिरावट क्यों आना है भाई? क्योंकि यहाँ पे गैप है। मैंने आपको एक चीज़ हमेशा बताया है कि मार्केट है ना, पैसे पैसे का हिसाब ले लेता है। अगर आपने मार्केट से सौ रुपये कमाया है और मार्केट ने आपको दिया है तो वो आपसे दो सौ रुपये ले लेगा और आपको पता भी नहीं चलेगा कि मार्केट ने आपसे ले लिया है। तो इससे बचने के लिए हमको क्या करना है कि बाज़ार में देखिए इस जगह इस लेवल को समझते हैं, ये आपका आखिरी लेवल है, इसके बाद मैं बात नहीं करूँगा। अगर बाज़ार इस लेवल को तोड़ देता है, देखिए यहाँ पे बड़ी सेलिंग आपको दिखाई दे रही है इस जगह, और दो बार भी इस जगह बड़ी सेलिंग देखने को मिली, यानी अगर मैं टोटल बात करूँ तीन बार आपका देखिए बड़ी सेलिंग के साथ काम हुआ है। किस लेवल पे हुआ? सत्रह हज़ार के लेवल पे, ठीक है। अगर बाज़ार सत्रह हज़ार के नीचे जाता है, जैसे कि एक कैंडल है आपकी, ठीक है, ओपनिंग ऊपर हुई है लेकिन क्लोजिंग नीचे की साइड हुई है, इसके सत्रह हज़ार के नीचे, तो यहाँ पे फिर हम सेलिंग कर सकते हैं। सेलिंग का मतलब हम पीई में बाइंग कर सकते हैं और जो हमारा स्टॉप लॉस होगा वो हमारा सत्रह हज़ार का होगा, यानी सत्रह हज़ार के ऊपर ही हम अपने पीई में से लिख लेंगे, ठीक है। लेकिन इसके नीचे हम सेलिंग करेंगे, ये लेवल है सत्रह हज़ार का, इसके नीचे हम सेलिंग करेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि हमारा एक व्यू है भाई, सत्रह हज़ार के नीचे हम बेरिश इसलिए बने रहेंगे क्योंकि मार्केट में ये गैप है। अब मैं फिर से आपको बताना चाहूँगा, गैप मुझे नहीं पता है कि आपका एक दिन में आएगा या दो दिन में आएगा या तीन दिन में आएगा, लेकिन जब भी आएगा हम उसके लिए काम करेंगे, ठीक है। और जो हमारे इस जगह देखिए टारगेट होंगे वो कम से कम 280 पॉइंटों का होगा। अब मैंने 280 पॉइंट ही क्यों बताया आपको? 280 पॉइंट इसलिए मैंने आपको बताया है क्योंकि नीचे अगर आप देखोगे तो ये आपका देखिए नीचे जो इसका गैप है वो 16,720 से लेके ऊपर की साइड अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे 16,760 के आसपास है, यानी जो गैप आपका ख़त्म हो जाता है वो दो सोलह हज़ार सात सौ बीस के आसपास ख़त्म हो जाता है। तो इसके आसपास का ही हमारा गैप है और जो हमारा पॉइंट है, ठीक है। अगर आप देखिए लेवल को समझ, देखिए एक हमेशा देखिए एक बात है कि लोग क्या कहते हैं कि भाई हम मुझे डेली 500 कमाना है और डेली 500 कमाने के चक्कर में वो डेली मार्केट को हज़ार रुपये दे के आते हैं कि भाई ले लीजिए मेरे से हज़ार रुपये। मैं आपसे बोलता हूँ लेवल को देख के काम कीजिए। आज हमने काम नहीं किया, अगर हम आज काम करते तो हमारे स्टॉप लॉस हिट होते, हमको लॉस देखने को मिलता। मार्केट में आप आइए और मार्केट में कम से कम पाँच हज़ार से लेके दस हज़ार कमाने की कोशिश कीजिए और कमा सकते हो, ऐसा नहीं है। लोग क्या करते हैं, लोग है ना छोटा छोटा कमाना चाहते हैं और लॉस बड़ा बड़ा देते हैं। लेकिन मैं आपसे कहता हूँ लॉस आप छोटा दीजिए, लॉस बड़ा मत दीजिए। लॉस आपको छोटा देना है, एसएल आपको छोटा देना है, लेकिन प्रॉफिट आपको बड़ा लेना है। मैं हमेशा बोलता हूँ कि एसएल आप 20 पॉइंट का दीजिए, 10 पॉइंट का दीजिए, लेकिन प्रॉफिट के बारे में आप बड़ा प्रॉफिट लीजिए। जैसे कि यहाँ पर मैंने बोला, यहाँ पे भी देखिए मैंने 80 पॉइंट का प्रॉफिट बोला, यहाँ पे भी मैंने देखिए 280 पॉइंट का प्रॉफिट बोला। बातों को समझिए, बातों को समझ के। अब जैसे कि देखिए इसके नीचे जाएगा तो हम वहाँ पे सेलिंग करेंगे और पीई में काम करेंगे, ठीक है। पहला हमारा जो टारगेट होगा वो इस जगह देखिए जो हमको टारगेट देखने को मिलेगा वो मैं आपको बताता हूँ, सोलह हज़ार नौ सौ पचास का पहला टारगेट। दूसरा टारगेट जो आपको देखने को मिलेगा वो देखिए यहाँ पे सोलह हज़ार आठ सौ चालीस का, और तीसरा टारगेट बिल्कुल नीचे का जो मैंने आपको बताया था सोलह हज़ार सात सौ बीस का। ये टारगेट आपको देखने को मिलेंगे और ये टारगेट काफ़ी फास्ट आपको देखने को मिलेगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।